अग्यान वह बहुत बहुत बधाई इंडिया को और सारे देश्वासियों को न्यूजिलेंड को हराकर फाइनल में जाने की इस पर बहुत सी चर्चाएं हो रही हैं बहुत से वीडियो जा रहे हैं बहुत से हाइलाइट्स आ रहे हैं लेकिन मैं जो बात कहना चाह रहा हूं व तो हमारे प्रोफेसर राय चंद हैं जिन्होंने अब से तीन दिन पहले याने कि इंडिया न्यूजिलेंड के तीन दिन पहले संडे को दिवाली के दिन इंडिया नेधरलेंड्स का जो मैच था उसके पहले उन्होंने जो बातें बताई थी वह किस कदर सही हुई हैं इस available online और जल्दी ही वो हमसे final match के पहले फिर से बातचीत करेंगे तो आएए देखते हैं कि उन्होंने क्या कहा था और किस कदर बात सही निकली उन्होंने एक advice दी थी हमारे सारे देश्वासियों को जो stadium में match देखने जाते हैं कि आप नीली जर्सी पहन के जाएएगा मैं क्लिप जीतना है तो आप सब नीली जर्सी में इस stadium में पहुँच चागे हैं ठीक है हम दाल में जहां final होगा और जो semi final होगा हो तो आप पूरे नीली जर्सी में राएंगे तो इनको कुछ समझ में नहीं आएगा position को दिखिए मैं तो आपको 30 ता बात बात बाता रहा हूँ है यह पहले कर्जी नहीं हुआ है ना यह इनके खिलारी confused वजाएं तो आप नहीं चलेगा यह बहुत नहीं चलेगा यह बहुत खिलारी में जाएं तो इसलिए बहुत जरूरी है कि मेरे यह message आज के मैस तो अब शुनुई होने जा रहा है और इस मैस को दुनिया है में यह पी नह जो मैं कहना चाह रहा हूँ कि यह message आपसे अगला समिशाइनल होने के पहले पूरे देश मेसर को लेड़ हो जाना चाहिए कि जो लोग भी मैसे देखने जा रहा है वो नीवी जर्सी पहन के जाएं तो देखा आपने कि किस कदर जो नीला समंदर मुंबई के स्टेडियम में सैलाब की तरह बन पड़ा था उसने किस तरह से काम किया न्यूजिलेंड बल्ले बाजी और जो गेंद बाजी थी उसको परभावित करने के लिए दूसरी जो उन्होंने शांदार सलाह दी थी वो क है जो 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 बेंडर गारे मैं एक अनुषका जिन को देने जा रहा हों उन्हों में मेरे ख्याल से किली रही है जो मैं तरहने जा ह। उनको एक जब करमा चाहिये शायद वो करी रही लिए उन भी और रिड़ी अनी फ्रेंज के साथ एक अनी ऑननी इस चाहे हो इस सिप्रें कि आपके हमारे आपके करने नहीं से उतना गुसमी होगा तेकि अगर वो हमेशा यह जब करें उनके साथ प्राइट पूरे टाइम पूरती रहें एक सवाड़ बार जिदमा उनको ठीक मालूम पड़े उच्छा भी यह करती रहें कि वैल कोली यू कन ऑल डिस प्ले या अब देखिए कि अनुष्का जी स्टेडियम में मौजूद थी अपने फ्रेंड्स के साथ और वो लगातार जो है वो कोई सब्मन से कोई इश्वर को याद कर रही थी क्योंकि जिस समय वो टर्निंग पॉइंट आया है मैच का और इस विश्वकप का रोहित शर्मा 47 रिन ब अपील हुई उन्होंने कोई रन नहीं बनाया हुआ था और सबका जो कलेजा था वो मूँ में आ गया था अगर उस वक्त इश्वर की करपा नहीं होती और गेंद ने बल्ले को जरा सा चूम करके ना चुआ होता पैड को तो सारा मामला पलट गया था अब यह सलाह देखिए कि अनुष्का जी चाप कर रही थी मन ही मन मैच भी देख रही थी आपको मैं की क्लिपिंग भी दिखाता हूं और उसके बाद तो फिर अगली गेंद बेही जिराट कोणी का चौका और फिर तो वह रूके नहीं अपना पचासवा शतक लगाने से जो की आज चर्चा का कि अच भाद कर दो हूसी के लिए थी जिए सुटने हूं लूड़ कोणी का हूं और इस अपना बर देख विए निजए हैं वी दो फिर तो रहीं हां लूमाद कि पली जो और भाद का जब कैसे एफूरस्झा बचलाइं हूं परूट कि डिखें लूटक्वाश राइचन जी की तीसरी सला सुनिया जो कि बारा तारी को दे दी गई थी भविश्वानी की तरह भी थी कि अगर कहीं कभी भी कोई लूचा होने लगे मैच में जो वाकई में होने लगा था जिस समय मिचल धुआधार बल्ले बाजी कर रहे थे और बीच में दो विकट गिरने क के बाद एक स्थिती ये आ गई थी कि हम सभी बिल्कुल घबरा गए थे लोग एक दूसरे को मैसेज करना शुरू कर दिये थे कि ये क्या हो रहा है भाई कि क्या हो जाएगा बराबरी का चल रहा है और बिल्कुल चली रहा था उस वक्त जो उनकी सलाथी सुनिये क्या कहा थ इसका सिचुवेशन थोड़ी बिगाड़ जाएंगे सी मैं ठीक है तो आप लगान विच्टर को याद करेंगे माली के कि अश्री रंगर ने हैं वो साथी बिल्के गए हैं तो पसा फिर सब को अपने खर्थ में लगान विच्टर वाला बचन गाना है जो उसमें था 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 हो राज मोहां प्यावेशन रर्वान को याद करेंगे वही में लिया पार लगाएंगे और यह तो वर्स-to-wars situation है बश्योर हो यह situation हाई है तो यह जो लोग फिर्ड से बाहर हैं उनको क्या करना है इस पर बहुत तारों मलारता है जाता है लेखिया किसी नगर विशन ने ल बचाएंगे और हर आदमी चाहे वो माने या ना माने जो घर में बैठा हुआ मैं इस देख रहा था जरूर उसने एक बार भगवान को याद किया हो बहले ही मंदिर में बचके बजन ना गाया हो लेकिन हर आदमी को मन में यह होने लग गया था कि भाई यह क्या हो रहा है व हम इने जब विकट लेना शुरू किये तो फिर तो उसके बाद वरूके ही नहीं और सब नतीजा आपके सामने है अब मॉरल अब दिस मैच और मॉरल अब दिस होली स्टोरी इस कि सभी अच्छा खेलते हैं रोहिज शर्मा विराट कोहली मिचल मैकसल और रचिन एक से एक वश्वासियों को हम सबको भगवान के ऊपर इतना ज्यादा भरोशा है और हम मन से उनको उनके ऊपर विश्वास करते हैं और इसलिए हम को ऐसे मौकों पे जहां पे हम एक जुट हो कर अपने देश के लिए लड़ रहे होते हैं वहां पे हमको सफलता ज़रूर मिलती है और जो की दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है और यहां पर मैं दो लाइने और कहना चाहूँगा कि क्रिकेट ही एक ऐसा है जो हमारे पूरे लेंग्वेज, जातिपाहति, धार्म, स्टेट, इन सब में हम बटे हुए हैं, क्यों नहीं हम हर जगे उसी तरह जुड़ जाते हैं, और सारी दुनिया का मुकाबला करें, जैसे कि हम क्रिकेट में करते हैं.